मध्य प्रदेश के Shivraj Singh Chauhan सरकार अब एक कानून बनाने जा रही है जिसके तहत दंगों या प्रदर्शनों के दौरान हुए नुकसान की भरपाई दंगाइयों या प्रदर्शनकारियों से की जाएगी। इस कानून का नाम होगा the prevention of private and public properties damage and recovery act. इस कानून के तहत अलग-अलग शहरों में ट्राइब्यूनल स्थापित की जाएंगी। इनमें डायरेक्टर जनरल रैंक के पुलिस अधिकारी और सचिव स्तर के अधिकारी होंगे। ये ट्राइब्यूनल जिला कलेक्टर द्वारा भेजी जानकारी के आधार पर सरकारी और निजी संपत्ति को हुए नुकसान का आकलन करेगी। फिर इस नुकसान की भरपाई दंगाइयों या प्रदर्शनकारियों पर जुर्माना लगाकर की जाएगी। इन tribunals के अधिकार एक दीवानी न्यायालय यानी सिविल कोर्ट की तरह होंगे और इनके फैसलों को चुनौती देने के लिए आपको कम से कम हाई कोर्ट जाना होगा। मतलब मामला गंभीर होने वाला है। मध्य प्रदेश से पहले कम से कम तीन राज्य, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक और हरियाणा, इसी तरह की कोशिश कानून या अध्यादेश के रास्ते कर चुके हैं और इन सारी कोशिशों का आधार है 2009 में आया सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला। 2009 में सुप्रीम कोर्ट ने अलग-अलग प्रदर्शनों के दौरान हुई हिंसा में सरकारी संपत्ति को पहुंचे नुकसान का स्वतः संज्ञान लिया था और दो कमेटियां बनाई थी। इनके अध्यक्ष थे सुप्रीम कोर्ट से सेवानिवृत्त जस्टिस के टी थॉमस और वरिष्ठ वकील फली एस नरीमन। फली नरीमन के बेटे रोहिंटन नरीमन आगे चल के सुप्रीम कोर्ट में जज भी रहे। खैर, कमिटीज पर लौटते हैं। कमेटियों के सिफारिश पर सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेशों में 10 बिंदुओं की एक गाइडलाइन दी। इन्हीं गाइडलाइंस में यह कहा गया था सबसे पहले कि नुकसान की भरपाई नुकसान करने वालों से की जाए। गाइडलाइंस के मुताबिक सभी राज्यों के हाई कोर्ट्स को एक सिस्टम तैयार करना था जिससे नुकसान और मुआवजा तय होता। एक से ज्यादा राज्यों के मामले में यही काम सुप्रीम कोर्ट को करना था। नुकसान और मुआवजे का अंतिम फैसला करना था एक क्लेम कमिश्नर को। अब ये क्लेम कमिश्नर हाई कोर्ट या जिला न्यायालय के सेवारत जज होते। अदालत ने यह भी कहा था कि राज्य सरकार एक तरफा तरीके से जुर्माना नहीं लगा सकती है, इसकी न्यायिक समीक्षा हो सकती है। जिस व्यक्ति पर जुर्माना लगाया जा रहा है उसे सुनवाई का मौका भी मिलना चाहिए। ऐसे कानूनों की भावना बहुत अच्छी है या ऐसा कहा तो जाता ही है, सही भी है कि जिसने नुकसान किया उसे भरना भी चाहिए। चिंता सिर्फ उन आरोपों से होती है जिनमें अलग-अलग सूबों की सरकारों पर आरोप लगे हैं कई बार कि उन्होंने ऐसे कानूनों का इस्तेमाल सिलेक्टिव तरीके से किया। दूसरी सुर्खी बनाई है पाकिस्तान ने। पाकिस्तान ने श्रीनगर से शारजाह के लिए उड़ान जो शुरू हो रही थी उसके लिए अपनी हवाई क्षेत्र के इस्तेमाल को मंजूरी देने से इनकार कर दिया। खबर है कि इस मुद्दे को लेकर नागरिक उड्डयन मंत्रालय, विदेश मंत्रालय और केंद्रीय गृह मंत्रालय में विचार विमर्श शुरू हो गया है। इस उड़ान का उद्घाटन 23 अक्टूबर के रोज केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किया था। 11 साल बाद संयुक्त अरब अमीरात और घाटी के बीच सीधी उड़ान शुरू होने जा रही थी, जो कि अब नहीं हो पाएगी। होती भी है तो इसे अहमदाबाद और ओमान के रास्ते जाना पड़ेगा, घूम के लंबा चक्कर, ज़्यादा फ्यूल, ज़्यादा समय, इसका मतलब टिकट का भाव जाएगा ज़्यादा ऊपर, सिर्फ इसलिए क्योंकि पाकिस्तान जो डायरेक्ट रूट है जो उसके ऊपर से जाता है नक्शे में, उससे हमको अलाउ नहीं कर रहा है। इस खबर के बाद इस बात पर विचार एक बार फिर शुरू हो गया है कि क्या देश अपने यहाँ की एयर स्पेसेस का इस्तेमाल इस तरह से किसी दूसरे देश को प्रेशराइज करने के लिए कर सकते हैं, क्योंकि ये उस एयरलाइन के बारे में है, उस फ्लाइट के बारे में है इनफैक्ट, जिसका उद्घाटन थोड़े ही दिनों पहले किसी देश के गृह मंत्री ने किया है, हमारे देश के गृह मंत्री ने, और बिल्कुल उसकी जो मेडन फ्लाइट होने वाली थी उसे पाकिस्तान ने ब्लॉक कर दिया। तीसरे सुर्खी पे चलते हैं। तीसरी सुर्खी जुड़ी है डेंगू से जुड़ी हुई। देश भर में डेंगू के मामले लगातार बढ़ रहे हैं, इतने कि केंद्र सरकार ने आठ राज्यों और यूनियन टेरिटरीज के लिए हाई पावर कमेटीज रवाना कर दी हैं। ये राज्य हैं हरियाणा, केरल, राजस्थान, पंजाब, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली और जम्मू कश्मीर। इस साल डेंगू सीजन में अब तक भारत में कम से कम एक लाख सोलह हजार नौ सौ इक्यानवे डेंगू के मामले सामने आ चुके हैं।